हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Tata Tech के IPO के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस IPO के अंदर आपको कितना लिस्टिंग गेन मिल सकता है और आपको इस IPO के अंदर अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे IPO की डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो 22 नवंबर को ये IPO में ओपन होता हुआ नजर आएगा और 24 नवंबर को ये IPO में क्लोज होता हुआ नजर आएगा। अब अगर हम इशू साइज की अगर हम बात करेंगे तो 3042 करोड़ के लगभग का इशू साइज हमें यहाँ पे नजर आता है और यहाँ पे पूरा हमें यहाँ पे ऑफर फॉर सेल नजर आता है। यहाँ पे जो कंपनी की पेरेंट कंपनी जिसका नाम है टाटा मोटर्स, तो उनके पास में यहाँ पे पूरा पैसा जाने वाला है। यानी कि जो टाटा मोटर्स करके जो कंपनी है वो यहाँ पे अपना टाटा टेक, Tata Tech के अंदर अपना स्टेक हमें यहाँ पे बेचते हुए नजर आ रही है। तो देखिए, मेरे ख्याल से इसमें कोई गलत नहीं है क्योंकि ये कंपनी बिल्कुल हमें डेट फ्री नजर आती है और जो इनका इंटरनल अक्रूवल्स होता है तो उससे ये आने वाले टाइम के लिए री इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो इसके लिए उन्हें यहाँ पे कोई कैपिटल की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे डेफिनेटली अगर हम देखेंगे ग्रोथ वाइज कंपनी काफी अच्छे तरीके से ग्रो कर रही है, तो वहाँ पे डेफिनेटली अगर टाटा मोटर्स को यहाँ पे थोड़ा स्टेक डाइल्यूट करके अगर उन्हें अच्छा खासा पैसा मिलता है और अगर उससे अगर वो डेट कम करेंगे तो कहीं ना कहीं वहाँ पे टाटा मोटर्स की जो बैलेंस शीट है वो हमें अच्छी होती हुई नजर आएगी। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के प्राइस बैंड की अगर हम बात करेंगे तो 475 से 500 के, यानी कि 500 के कट ऑफ के हिसाब से यहाँ पे कंपनी हमें शेयर देती हुई नजर आ रही है और एक लॉट के अंदर हमें यहाँ पे 30 शेयर्स यहाँ पे नजर आती हैं, यानी कि एक लॉट अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको एग्जैक्ट पंद्रह हजार रुपये आपको यहाँ पे लगने वाली है। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के रिटेल कोटा की अगर हम बात करेंगे तो 35% के लगभग का रिटेल कोटा में यहाँ पे नजर आता है। अगर हम अमाउंट वाइज अगर हम बात करेंगे लगभग 922 करोड़ के लगभग का रिटेल कोटा में यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। तो देखिए ऑल ओवर अगर हम देखेंगे लगभग मुझे लगता है कि यहाँ पे ये माइक, ये जो IPO यहाँ पे काफी ज्यादा फैंसी IPO में यहाँ पे नजर आता है, सब लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे और उसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो लगभग मुझे लगता है कि यहाँ पे अराउंड 6 टू 7 टाइम्स हमें यहाँ पे रिटेल कोटा के अंदर यहाँ पे IPO में सब्सक्राइब होता हुआ नजर आएगा। तो अगर आपके फैमिली मेंबर्स से लगभग अगर आपके पास में चार पांच अगर फैमिली अकाउंट है तो अगर आप उससे डिफरेंट फैमिली अकाउंट से अगर आप अप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे रिटेल के अंदर जो अलॉटमेंट के चांसेस हैं वो यहाँ पे ज्यादा रहने वाली हैं। लेकिन बाकी अगर मैं देखूंगा तो स्मॉल एच एन आई और बिग एच एन आई ये दोनों के अंदर मुझे लगता है कि लगभग मिनिमम टेन टाइम से ज्यादा में यहाँ पे सब्सक्रिप्शन होता हुआ नजर आएगा। तो वहां पर कहीं ना कहीं जो अलॉटमेंट के चांसेस की अगर हम बात करेंगे तो वहां पे कहीं ना कहीं अलॉटमेंट के चांसेस कम रहने वाली हैं। और यहाँ पर दस परसेंटेज के लगभग का शेयर होल्डर कोटा भी है, यानी कि लगभग तीन सौ करोड़ के लगभग का शेयर होल्डर कोटा भी हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। तो अगर आपके पास में टाटा मोटर्स के शेयर पड़े हुए हैं तो आप टाटा मोटर्स के शेयर अगर आपके पास में पड़े तो आप शेयर होल्डर कोटा में भी एप्लीकेशन लगा सकते हो, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा आपको प्रेफरेंस वहाँ पे मिल सकता है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो अगर आप शेयर होल्डर है तो आप शेयर होल्डर कोटा में भी एप्लीकेशन लगा सकते हो और उसके अलावा अगर आपको रिटेल और एचएनआई के अंदर अगर आपको एप्लीकेशन लगानी है तो आप उसके अंदर भी एप्लीकेशन यहाँ पे लगा सकते हो। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के वैल्यूएशन की अगर हम बात करेंगे तो देखिए लगभग बीस हजार करोड़ के मार्केट कैप पे ये कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है और पिछले छह महीने के हिसाब से अगर हम अर्निंग की अगर हम बात करेंगे तो ये लग रहा है कि ये साल लगभग सात सौ से साढ़े सात सौ करोड़ के लगभग का प्रॉफिट यहाँ पे कंपनी का हो सकता है। तो उसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो लगभग अट्ठाईस से तीस के फॉरवर्ड पी पे कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम इसको अगर हम केपीआईटी टेक जो इसका कंपटीटर है अगर हम उससे अगर हम कंपेयर करेंगे तो वहां पे लगभग केपीआई केपीआईटी टेक की अगर हम बात करेंगे लगभग सत्तर के फॉरवर्ड पी पे वो कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखेंगे तो वैल्यूएशन वाइज अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे एक कंफर्टेबल वैल्यूएशन पे कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की अगर हम बात करेंगे, लगभग साढ़े तीन सौ रुपये पर शेयर का ग्रे मार्केट प्रीमियम में अभी ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि लगभग सेवेंटी परसेंट ऊपर यहाँ पे प्रीमियम पे इसकी लिस्टिंग हो सकती है, ऐसा ग्रे मार्केट प्रीमियम हमें इंडिकेट करता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, तो देखिए मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि अगर आपको लिस्टिंग के लिए तो डेफिनेटली यहाँ पे अच्छा खासा अप्लाई आपको करना चाहिए। मुझे लगता है कि कम से कम यहाँ पे साठ से सत्तर परसेंट जो ग्रे मार्केट प्रीमियम में भी इंडिकेट करता हुआ नजर आ रहा है, उतने प्रीमियम पे लिस्टिंग होती हुई नजर आएगी। और अगर मुझे लगता है कि जिस तरीके से यहाँ पे मार्केट में डिमांड हमें देखने को मिल रही है तो साढ़े तीन सौ के से ज़्यादा के प्रीमियम पे भी अगर ये IPO लिस्ट हो जाता है तो मेरे ख्याल से उसमें मैं कोई ज़्यादा उसे ज़्यादा सरप्राइज में नहीं होऊंगा। और मुझे लगता है कि बाई चांस यहाँ पे अगर मार्केट थोड़ा नॉर्मल रहता है, मार्केट में कोई करेक्शन वगैरह नहीं होते, तो यहाँ पे ये IPO हंड्रेड परसेंट के प्रीमियम पे भी हमें लिस्ट होता हुआ नजर आ सकता है। तो पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो लिस्टिंग के लिए मेरे ख्याल से पैसा बनेगा। और उसके बाद में मुझे लगता है कि लगभग जब ये कंपनी लिस्ट हो जाएगी तो इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिल रही है, तो ज़्यादा सप्लाई हमें देखने को नहीं मिलेगी। और मुझे लगता है कि उसके बाद में एक से दो साल के लिए अगर आपको होल्डिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आपको रखना हो तो मेरे ख्याल से आप रख सकते हो। लेकिन देखिए एक साल से ज़्यादा का व्यू मेरे यहाँ पे नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि देखिए जब इतना ज़्यादा फैंसी IPO जब मार्केट में आ जाता है तो वहाँ पे जो आने वाले चार से पाँच साल की जो अर्निंग्स होती है वो मार्केट कभी कभी दो या तीन साल में डिस्काउंट कर देता है। तो ये बात आपको मान, मान के चलनी चाहिए। क्योंकि अगर आप देखोगे टाटा एलेक्सी की अगर हम बात करेंगे, अभी अर्निंग्स हमें बढ़ती हुई नजर आ रही है, लेकिन अभी टाटा टेक का जो टाटा एलेक्सी का जो स्टॉक है हमें कहीं ना कहीं रुकता हुआ नजर आया है। ये आपको समझना चाहिए कि कभी जब ये अगर ये कंपनी का पी लगभग सौ एक सौ बीस के लगभग से ज़्यादा ऊपर चला जाएगा तो वहाँ पर थोड़ा थोड़ा आपने वहाँ पे होल्डिंग कम करनी चाहिए। भले टाटा की कंपनी है लेकिन सौ एक सौ बीस का पी जब कंपनी का हो जाता है तो वहाँ पे कहीं ना कहीं वहाँ पे जो आपके रिटर्न्स होते हैं वो कहीं ना कहीं वहाँ पे कम होते हुए हमें नजर आते हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए लिस्टिंग के लिए डेफिनेटली अप्लाई करना है। अगर अलॉटमेंट आती है तो मेरे ख्याल से एक साल के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर आपको कम से कम यहाँ पे रखना चाहिए। और उसके अलावा मेरे ख्याल से अगर आपको अच्छे खासे शेयर्स नहीं मिलते तो अगर आपको क्या प्रीमियम पे बाय करना चाहिए लिस्टिंग पे, मेरे ख्याल से आप प्रीमियम पे भी लिस्टिंग पे बाय कर सकते हो, लेकिन वहाँ पे थोड़ा अपने कॉशियस रह के चलना चाहिए। लेकिन अगर आपको अलॉटमेंट आ जाती है तो बिल्कुल उसको पूरी तरीके से आपको वहाँ पे राइड करना चाहिए। तो दोस्तों मैं कहता हूँ कि टाटा टेक के IPO के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.